स्वागा साहब का पॉब्लिक टॉक्स पर और मैं हूँ आपके साथ नियराजम आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जामिया मिले इसलामिया के पेजी डिपलोमा टीवी जनलिंग कोर्स के बारे में इस कोर्स का प्रिप्रेशन कैसे करें कौन सी स्ट्रेटजी कौन सा रूट अपनाए जिससे आसानी समय इंट्रेंश कलें और इन सब पर बात करने के लिए मेरे साथ इस वक्त मौझूद है उसी कोर्स के पूर्व स्टूडेंट श्वाइब सालमानी स्वाइब सलमानी जैसे हम जानेंगे कि वो कौन सा रूट अपनाए थे तो भाई सबसे पहले स्वागत है आपका जी शुक्रिया यह आप हम आगे बात करें शौइब भाई इससे पहले आप शौट में अपना एक इंट्रो दे दीजें जैसा कि उन्होंने बताया मेरा नाम स् और मैंने भी इसी पीजी डिप्लोमा टीवी जनल जमकोर से पढ़ाई पूरी किया है और इस समय मैं गुलिस्तान नीज चैनल में एंकर कम कंटेंट राइटर पोस्ट पर जॉब कर रहा हूँ हम जॉब पर आएंगे लेकिन उससे पहले यह जानने चाहेंगे कि आप स्ट्रेटिजी कौन से अपना आया थे कैसे प्रिपरेशन किये थे क्योंकि अभी सबसे बड़ा डाउट तो वही है ना एड्मिशन के बाद ही तो जॉब वगर यह बात खुल थी तो पहले कैसे एड से लोग चलाते हैं चामिया के ट्यारी करने के लिए तो समय मैंने सर्च किया है कि Eye Fram कोबरे में कैसे तैयारी की जाए तो यूटूब से मैंने सारी तयारी की यूटूब से पेपर निकाला YouTube से सब कुछ पहली बार जामियों को मैंने यूट्यूब से ही देखा था यूट्यूब से सब कुछ देखे थे लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि बैक्ग्राउंड इसका मीडिया से होना जरूरी है अगर आप पीजी डिप्लोमा टीवी जलिंद कर रहे हैं तो क्या यह सच है नहीं ऐसा कुछ करिंठेस वगार रिपटरिंज के लिए कोई किताब नहीं लिए ते कोई लिए लेकिन आपको करना हो पर आपको नियमेट इली अभबार पढ़ना और आखबार का वह पेज। जो समपाद की एपीज होता है जिसमें लेक होते हैं राइटरों के उस पर फोकस करना होगा क्योंकि वही अख़बार का वो हिस्सा होता है जिसमें से पेपर के जो साथ नंबर का कोस्चन होता है जो 6 question होते हैं ददस नमबर के 60 नमबर के वो वहीं से आते हैं question का pattern क्या होता है in attendance में कितने मांकशा होता है और objective subjective क्या होता है उसके बारे में थोड़ा बताईए question का pattern समझने से पहले आपको paper का pattern समझना होगा कि paper दो हिस्तों में होता है 40 number का optional होता है और 60 नमबर का सब्जेक्टिव होता है जो 40 नमबर का होता वो 40 कोश्चन होते हैं उसमें आपको मिलेगा जैसे कुछ बुक जो हाली ही में बुक लाँच हुए हूँ न्यू बुक उसके लेखक कौन है और आपको उसमें ये देखना होगा टीबी का जो इतिहास रहा है टीबी की शुरुआत कहां होई भारत में और लेबल पर भी अखबार की जो शुरुआत है भारत में भी और लेबल पर दोनों की शुरुआत दोनों का इतिहास आपको पढ़ना होगा और इस समय मौजुदा हालात में जो टीवी चैनल है उसको कौन सा एंकर होस्ट करता है और वो प्रोग्राम किस चैनल का हिस्सा है जिसे एक्जामपल के तौर पर हमसे पूछा गया था हमारी पेपर में आया था कि फे किस चैनल का प्रोग्राम है अगर तो आप अब जैसा पुछर में पांच-छे एंकर है तो आप द्यान में रखना से सबस्क्राइब दो yardım师 से और को सब्सक्राइब करना हो예요 झाल नहीं गर्फास मैं करते हैं कि उसरी जो पीछे को से क्वेड़ास, कि इसारी चीजे वर्ड लेबल बहुत पर भारतinky के इस्तर पर भूर कि disp promet का Second इस तरीके को लेकर भी कोश्चन आते हैं पहला एवाड किसे मिला था और हाल ही में मीडिया फिल्ड में किसको कौन सा आवाड दिया गया है इस पर भी आपको ध्यान रखना होगा यह सारी चीजे क्लास बगर लिया था नहीं मैंने कोई क्लास ने लिया था अवर दूसरी बात जो क्रेंट अफेर हैं उस पर नजर बनी रहेगी तो ऐसे कोश्चन आसानी से साल्व हो जाते हैं अगर हम बात करें उसके जो सब्जेक्टिव कोश्चन है साथ नंबर के तो उसमें कुछ कोश्चन ऐसे भी आये हुए थे कि आपके पसंदिदा एंकर के बारे में लिखिए किसी एक पसंदिदा एंकर के बारे में आप लिखिए तो आपको दो पेज उस पर लिखना होगा मौजुदा जो हाला चल रहे हैं इस समय आपको यह भी आ जाएगा कि यूकरेन रस्या के बारे में आपकी क्या राय है भारत में कुछ जो घटनाय घटी हैं उसको भी लेकर स सवाल हो सकते हैं या यह भी आसादादालिए में जो चुनाओ हुए है उसको भी लेकर आपकी क्या राय है यह यह भी पूछा जा सकता है आपकी राय सब्सक्राइबicherung में क्या राय है माहूल किस तरफ है आपकी मतलब रड़नीत क्या हो सकती है सरकार की इस तरीक ए से भी कितने मार्क्स के एक कोस्चन होते हैं दस मार्क्स का एक कोस्चन होता है और टोटल छे कोस्चन होते हैं लेकिन छे ही नहीं होते हैं आठ दस भी हो सकते हैं आपको उसमें ऑप्शन मिल जाएगा छे करने का कोर्स के बाद हम कर लिए लगभग एंट्रेंस के बाद कर लिए आप पुरू उचात्र रहे चुकर तो जाहिए इसे बात है आप कुछ और ज्यादा है और आप शुरूम बताए कि मैं जॉब कर रहा हूं तो यह बताईए कि घुमफिर करके बात आता है कि सेलरी पे पैसो पे जॉब पे तो क्या इस कोर्स करने के बाद प्लेस्वेंट हो जाता है इस कोर्स से जी बिल्कुल हांडर परसंट होता है हमारा भी हुआ है काफी लोगों का हुआ है लेकिन आपके बैचमेंट में आपको चैनल तक भेज देंगे इंटर्विव में भी बैठा भी देंगे लेकिन क्रेक करना उस क्वालिफाई करना आपका काम होगा अच्छा सब्सक्राइब हम इंटर्विव के आखिर माच चुके हैं इस स्क्रीन के उस पर बैठ करके जो देख रहे हैं वह साल इंट्रें चाहेंगे उस स्ट्रेंट को हम यहीं बताना चाहेंगे कि छूटा तो कुछ ने अपने सारी चीजें पूछी हैं अखबार पर मेरा जो रहा है कि आप अखबार पर फोकस करिए और अखबार ही है जो आपको डेली अपडेट कराएगा डेली की घटनाओं से और वो जो मैं संपाद की जो पेज है उस पर आप काफी फोकस करें क्योंकि साथ नंबर का है उस पर उसको पढ़ने से गंभीरता आती है लिखने की आप गहराई तक सोच सकते हैं तो वो माइन ही लाती है आपके क्वेश्चन में तो उस पर आप ज्यादा फोकस करें और आप टीवी चैन की है इंट्रेंस के बारे में काफी कुछ बात बताएं और खास तोर से आपने बताया कि अख़बार पर फोकस करनी चाहिए इसमें इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया तो यह थे हमारे साथ शोयब सलमानी जो जामिया इसलामिया के पीजी डिप्लमा टीवी जनल अख़गो यह जो दो